आलोग जी आप से बात शुरू करूँगा, न ये जुकने को तयार न वो जुकने को तयार, रास्ता कैसे निकलेगा, और विना संबाद के तो कोई रास्ता मैंने अपने 35 वर्ष के पत्रकारी जीविन में निकलते देखा नहीं, आप अपने दफ्तर में बैठे रही है, वो अ कंभीर रूप से हो रही हो, आईसा मुझे दिखता नहीं, आलोग जी, अपने मेरे मूग की बात ही चीली में, यहीं कहने जा रहा था कि संबाद ये किसका हाल है, संबाद के स्वाए को रास्ता नहीं है, और जिस तरह से दिखाई दे रहा है, वो संबाद हिंटा की सित्तिय अउर्मниц से जा रहा है, इस घ्रिए हो रहा है, इस प्रोल ये होत जादा, प्रेचा, इसटेरि ऐसिnessे, तैने मुझे और ये रमुख है, जोर्म पहुचा पाने के ब दो चीलोस है, रहा है, इस तो ही मेरे घर चारमाओ तो शोर्ने मं ता नहीं तर आने जाने जाने तक्षे बैठे रहते हैं, तो ये भी इस प्रॉब्लम हो, सरकार उसको अगर गर्डॉल करती है, टीचर को रेगुलर करने के लिए, तो जो प्रॉब्लम आ रही है, कि नेट नहीं है, रोड नहीं है, इस वज़े से, ये प्रॉब्लम सरकार देखी, आपके पास, मैं विजय बंधू के पास चलू, फिर दोनों राजनेतिक मित्रों के पास चलू, उससे पहले, एक जानकारी रखूं, क्योंकि कई बार जानकारी के अभाव में, चीजें एक पक्षी हो जाती है, एक आंगी हो जाती है, यह जो सरल रास्ता होता, उस पर सब लोग चले जाते हैं, महाजना, एन, गता, सपन्था, जिदर सब बड़े लोग या रहे, बोले, उदरी सही है, प्राइमरी स्कूल का टीचर क्या क्या करता है, इसमें पढ़ाई छोड़ दी मैंने अभी, आलोग जी आप समझो, बीजे बंदू को पता ही है, हमको एक ने भेजा, अध्यापक ने, बोले बाई, सबका आधार सत्यापित करो, फिर वो ऑनलाइन करो, जिनका आधार न बना खाना बनवाकर खिलाओ मिड़े स्कीम में, दूद, फल, सबजी लाओ मंडी से, छिक, पुस्तके बाटकर ऑनलाइन फीड करो, अभिवाबक का आधार फीड करो, बैंक से सीड कराओ, बाल गणना करो, जन गणना करो, निपन लक्ष हासिल करो, बिना सफाई कर्मी के लेटर पत्र बाटो, चुनाब की परची बाटो, चुनाब भी निप्टाओ, काउंटिंग भी कराओ, विद्याले की मरमत करानी जरूत हो, तो मरमत कराओ, एक-एक पैसे का हिसाब दो, पोलियो ड्राप आजाए तो वो भी पिलवाओ, बोर्ड परिक्षा में जाओ, ये सारे काम आफलाइन करो, और फिर ओनलाइन हाजरी लगाओ, बोलो स्रियावर्राम चंदर की जय, तब ये टीचर के काम है, ये टीचर के काम है, सफाई कर्मी नहीं, लेटिन सुक्ष साब क्यो नहीं है, बीएसे साब आयो, जहां का, बोले सस्पेंड करो, पांस टीचरों को, बोले तट्री साब क्यो नहीं है, इसलिए बढ़ती किया तटीचर को, बाल गणना, जन गणना, बुद्डे की गणना, जबान की गणना, सब अध्यापकी करेगा, तलको उसको गाय, भक्री और भेड की जन गणना में, गणना में लगा दोगे, ये चाहते हैं क्या, कि मास्टर ह इसको काओ, कि आउनलाइन हासी लगाने के बाद सारी भक्रीयों की गणना करें, और आउनलाइन फीड करें, ये चाहते हो क्या, और एक सवाल, तराजू ठीक रखिए, रागविंजी के पास आउंगा, पूछूँगा, अभी यहाप फ्लोर पर रख देता हूं सवाल, बेसिक शिखशा निदेशाले में अउनलाइन हजरी लागू है, हाँ यह ना, वो उत्तर देना होग मुझे, बहां से चलो जोइन डारेक्टर का आफिस से होते होते, जिला के बेसिक शिखशा का आदिकार आफिस, और फिर खंड़ शिखशा आदिकारियों के आफिस, नीच प्रशिलीक आई उनके सब के ओनलाइन लग रही है और उनके ओनलाइन नहीं लग रही तो सिख्षे को फासिब चढ़ा दोगे बोले ओनलाइन नहीं लगाओ तनखा रोक देंगी तो बारी यह तरीका ठीट नहीं और मंजूर भी नहीं होना चाहिए पहले सास करके दिखाए तो न बहु करेगी क्या वहां लागू हो गया हो गया तो सरकार बता दे मैं धापकों से अपील करूँगा आपके जब बड़े ओनलाइन हाजरी दे रहे तो आप क्यों नहीं देंगे बिजय बंदू मुझे बताईए शाषन के इस तर से सरवोच इस तर से कोई बाच्चीत की पहल शुरू हुई सर बहुत बहुत धन्वाद आपका और आपने बड़ा सवाल और महत्मुन सवाल किया पांच दिन आज हो गए इतना बड़ा संकट है इतनी बड़ी समिस्या है बताई जा रही है सारों तरफ चलाया जा रहा है अध्याकों की गरिमा उनके संबान के खिलाब तमाम चीज़े लिखा रही है पास दिन से कोई भी अधिकारी लेबल पर प्रसासन लेबल पर सासन लेबल पर कोई वारता तक नहीं हुई कितनी संबेदन हीन सलकार है कि वह वारता तक नहीं करने करने क्यार है अब यह समिस्या है हम भी बैठने क्यार है हमारे प्रतिमंडल बैठने क्यार ह आप वार्दा करी हम अपनी समयश्याइं बताए उस समयश्याओं का आप कितना समयधान कर सकते वो बताए उसके बाद कोई रास्ता निकले वो बताए बात चीत तक नहीं मतलब यह अपने आदिबुत बात है छे छे लाक से छक अपनी इस विरोध को जटा रहा है काम करते हु संबाद तक नहीं हुआ यह बड़ा दुरुभाग पूर है और मैं सारा आपने बहुत अच्छी बात ठाई कि जो सरका जो सर जो टीचरों की समयश्या है उनको हल करने कित्रा टाइम लगता है सासन को आप सीयल कर रहे हैं दे दीजिए ती सीयल दे जीजिए चिकिस्ता दे परतिपूर्थी उनको तरह इस इतनी देरी क्यों हो रही है आप ने ले सकते हैं तो चोटे चोटे निड़े हैं लेकिन लेने की बात चोड़िये साथा संफां दिन से वार्दा करने को भी तयार नहीं है अपनी धर्मिता पर लगा हुआ है हम अपने विद्या ले जा रहे ह कभी जी में एक हर्दोई के जिला अधिकारी हैं मंगला प्रसाथ सिंग उनका आज का आदेश है मेरे हाथ में मंगला प्रसाथ का कि इसमें 83 स्कूल है हर्दोई जिले के जिनको 18 तारीक तक के लिए बंद कर दिया गया मालूम है क्यों वो टापू में तब्दील हो गए उपर जल नीचे जल मध्य में जल जल ही जल वहाँ पहुंचना संभव नहीं तो डिम ने 83 स्कूल बंद कर दिया वहाँ ना ओनलाइन हो सकती ना ओफलाइन हो सकती वहाँ लाइनी खतम हो गई अईसी स्थिती और उस वक्त यह परिस्थिती पैदा करना जब आपको पता है कि हमारी विवस्था इतनी मजबूत है कि हमको बर्सात में एक एक जिले में 80-90 श्कूल बंद करने पड़ेंगे दस-10 दिन के लिए तो कहे को इतना बड़ा बावाल क्रिएट किया अभी अमिताब जी सबसे पहली चीज तो यह है कि जब लोग तंत्र में राज तंत्र इस्थापित किया जाता है तो उसका सफल उधारन मोजी और योगी शाचन है एक एक करके सारी जनिता के साथ इन्होंने वही वहवार किया है और टीचरों के साथ जो यह वहवार है आपको एक बात बता दे क्योंकि हम लोगं के भी रिष्टे में तमाम टीचर सिंगे और हम लोग रोज उनकी मुसीबतों से ौ-4 यए तो कि हम लोग कोई बड़े और इनके हाँ ये है कि King can do no wrong, हमने अगर कोई आदेश कर दिया तो वो तुम पे लागू होता हम पर नहीं लागू और ना आप कह सकते हो कि गलत है भाई राजा जो कहे वही कानून, लोगतंत्र होता तो दूसरे पक्ष की भी सुनते ये एक लाका सुविचार नियम है, at the atom partum, मानि दूसरे पक्ष की भी सुनो, ये साथ दूसरे पक्ष की नहीं सुनेंगे ये एक ही पक्ष की सुनेंगे, बस आदेश दे दिया आप जाओ करो, तुमको कह दिया कि जनकड़ना करना है तो जाड़ा गर्मी बरसा, कोईसा भी मौसम हो, तुमको करना है, इतने दिन में देना है, तो देना है इनकी फिलासोफी ये है, कि ये है, जो सरकारी नोकरी है, इन नोकरों से बहुत चिड़ते और उसका कारण है चुड़नेगा, पूछ लेते हैं, कि अरे वाई, सिक्षकों को बताओ, A, B, C, D पढ़ा रहे हैं और ये प्रैमरी सिक्षक हैं, एर्थ वाले सिक्षक हैं, इनको सत्तर हजार रुपया मिलना है क्यों भाई, किसानों, अगर इनको दस हजार रुपया कर दिया जाए, और आपको उसी का खार थोड़ा कम कर दिया जाए, कहना है तो कैसा रहेगा पीछे से, योगी, मोदी, योगी, तो ये इनके सिस्टम में है, ये काम नहीं करते हैं सिख्चकों से बेजा काम करवाया जा रहा है, और आप मुझे बताए, टेक्नालोजी सस्तर पे है क्या आप मुझे बता दीजे, इनकी रेजिस्ट्री आफिस में रेजिस्ट्री नहीं हो पाती है हम तो एक प्रेटिक्शनर लायर हैं, इसलिए आपको कह रहे हैं रोज उस तरीके की चीजों से दो चार होते हैं, जहां से ये अनुभाग कमाता है, दिन का दिन सर्वर फस जाता है और पता चलता है, दो रेजिस्ट्री होई, चार रेजिस्ट्री होई, और आउनलाइन आपने कराया हुआ, पिछले दिन चल ला था, तो पचा चला 200 रेजिस्ट्री जो है आउनलाइन है, और होती दश्ट हो है चिक भात कपी जी, मैं रागविन जी के पास चलूँगा, रागविन जी, दो बुनियादी सवाल जो मैंने उठाए, कि पहले गोमुख से गंगा चले तब गंगा सागर जाए, आप गंगा सागर से गोमुख ले जाना चाहते हूँ गंगा, कंचन बर्मा जो हैं, वहां से उनलाइन हाधरी शुरू कराओ, राडियाटर जनरल वेशिक शिक्षा, और होते होते हैं, खंड विकास शिक्षा अधिकारी तक उनलाइन रखो, उन समय उनलाइन करा दो, जिस दिन करा दो, उस दिन बताओ, तो हम लोग भी पहर भी करें शिक्षकों से, कि भाई आप अब तक मुझे लगता है, जब भी होगी, 27 काम वो जो पढ़ाई से, जिनका कोई वास्ता नहीं हो, और तीसरी बाती है, पांच दिन हो गए, छैलाक अध्यापकों का प्रश्ट नहीं, इसके लिए तो मेरे खाल से, अधिकारीों को किनारे करके, राजनईतिक पहल होनी चाहिए तीसमबात के, अधिकारी तो छोटी चीज है, नहीं, राजनई जी, लोगतंत्र में इसके लिए तो सरवोचिस्तर पर पहलो जानी चाहिए थे, पोलिटिकल लीडर्शिप के साथ, नहीं, 6 लाख लोग सड़क पर है, छोटी बात है क्या, कि D.I.O.S. निपट लेगा, कि B. कि तिच्छा के अलावा इससे सभी काम कराये जाते हैं, जी, शूब बोले से बोले चली भी बोले हैं, इसमें बातर सोचे, चार बार इनकी सरकारे रही, इन लोगों ने क्या कोई अलग में उस्ता कर रखी थी क्या सिच्छों की, जो हमारे ओपर ये तोहनत बढ़ रहे हैं कि लंबे समय से इस परकार की विवस्ता चली आ रही है, कि कांग्रेस के सरकारों में भी थी, बस्पा के सरकारों में भी थी, समाजवादी पाज़ी की सरकारों में भी, इसी परकार की विवस्ता थी अमताब, हाँ लिश्य दूरू से ज़्यादा काम लिया जाता है इसमें, इसके लिए कोई एक पार्दर्सी पर उस्ता हो नहीं देए